धार्मिक नियाज से अक्षत तृत्या की तीथी बहुत शूब और लापदैक मानी जाती हैं वैसाग मा के सूकलपक्स की तृत्या तीथी को अक्षत तृत्या के तौर पर मनाया जाता हैं इसे आखात्रीज के नाम से भी जानते हैं मान्यता है कि आज के दिन मा देवी और भगवान विष्णू की विदी विदान से पूजा करने से उन्हें सुख स्वबाग्य की प्राप्ति होती है। आज के दिन पूजा पाट के अलावा सोना करीदने का भी विदान होता है। माना जाता हैं कि इससे भी सुख स्वबाग्य की प्राप्ति होती हैं। अक्षत तृत्या की पूजा वीदी पहला हैं आज के दिन सुबह जल्दी उठे और सनान करें। कोशिस करें कि सनान करने से पहले पानी में गंगा जल डाल दे। इसके बाद दूले हुए वस्त्रा पेने, अगर आपके पास पीले रंग के कपड़े हैं तो आज वही दारन करें। दूसरा है, पूजा करने से पहले कोई कपड़ा या आसन बिचा ले, फिर ही इस्तान गरन करें। माना जाता है कि बिना आसन के पूजा करने से सादक को फल नहीं मिलता है। तीसरा है, पूजा के लिए एक चौकी पर साफ कपड़ा बिचाए, फिर उस पर भगवान विश्णो की मूर्तिया तस्वीर साबित करें। इसके बाद उन्हें गंगा जल्सिस नान करवाएं। चौता है, इसके बाद भगवान पर तुलसी की पत्या, फल फुल आदी चीजे अरपित करें। अगर संभव हो तो फुल पीले रंग के ही अरपित करें। ऐसा करने से भगवान जल्दी प्रसंद होते हैं। पांचवा हैं, आखिर में भगवान विश्णू और माता लक्स्मी की आरती करें और उन्हें भोग लगाएं। थैंक यू।